Gakkhar या गोखर राजपूत भारत के इतिहास में अपनी वीरता और शूरता के लिए जाने जाते हैं। खासकर विदेशी मुस्लिम आक्रमणकारियों के विरुद्ध लड़ाई में इन्होंने अपना सर्वस्व बलिदान कर दिया। इन्होंने आक्रमणकारी मोहम्मद गोरी को ख़त्म किया। कुतुबुद्दीन इल्तुतमिश, बलबन और मोहम्मद बिन तुगलक जैसे नर पिशाचों को धूल चटाया। परंतु लड़ते लड़ते ये धीरे धीरे कम और कमज़ोर होते गए और एक दिन ऐसा भी आया कि विदेशी मुस्लिम आक्रमणकारियों से अपनी प्रजा की जान, माल और असमत को सुरक्षा के लिए इस्लाम का ढोल भी गले में बांधना पड़ गया। इन्हीं लोगों में से एक थे शेख खोकर, जो नाम से तो मुसलमान बन गए, परंतु अपने देश, धर्म और अपनी हिंदू प्रजा के लिए विदेशी आक्रमणकारियों से उनकी सुरक्षा के लिए अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया। नमस्कार दोस्तों, Hindi Story Tube में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम Hindi Story Tube में बात करेंगे Jasrath Khokhar की, जो मुस्लिम आक्रमणकारियों का काल बन गए। लेकिन आज की कहानी शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल Hindi Story Tube पर नए हैं तो जल्दी जाके हमें सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऐसी ही रोचक और मनोरंजक kahaniya सुनने को मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के जानते हैं Jasrath Khokhar के बारे में। Jasrath Khokhar शेख खोकर के पुत्र थे। उनका एक नाम दशरथ खोकर भी था, जो 1420 से 1442 ईस्वी तक खोखरों के राजा थे। उन्होंने पंजाब, जम्मू, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और खैबर पख्तूनख्वा पर शासन किया। 1431 ईस्वी में वह दिल्ली पर विजय प्राप्त करने में सफल रहे। राजा शेख खोकर की ओर से विदेशी मुस्लिम आक्रमणकारियों से युद्ध के दौरान एक बार Jasrath Khokhar को समरकंद में बंदी बना लिया गया था, पर शीघ्र वे आज़ाद हो गए। उन्होंने तैमूर के वंशज सम्राट शाहरुख की बेटी से शादी की थी। बाद में वे पंजाब लौट आए। राजा शेख खोकर की मृत्यु के बाद Jasrath Khokhar राजा बने और उन्होंने बची कुची इस्लाम का जुआ भी अपने कंधे से उतार फेंका। कश्मीर के राजा जैन उल आबदीन द्वारा सहायता मांगे जाने पर उन्होंने अली शाह के विरुद्ध उसकी सहायता की और अली शाह को हराया। सुल्तान अली पकड़ा गया। हिंदुओं ने उसके गिरोह को नष्ट कर दिया। चलिए जानते हैं Jasrath Khokhar के दिल्ली सल्तनत के विरुद्ध युद्ध का किस्सा। दिल्ली सल्तनत के शैतान खिज्र खां की मृत्यु का समाचार पाकर वीर जसरथ ने व्यास और सतलुज नदी पार की और वह उन धर्मांतरित हिंदुओं पर टूट पड़े जो मुस्लिम गिरोहबाज गुर्गे बनकर सारी क्रूर मुस्लिम कलाएं सीख चुके थे। राय जसरथ की चमकती तलवार को देखकर ये नए धर्मांतरित हिंदू तलवंजी के राय कमालुद्दीन और राय फिरोज नौ दो ग्यारह हो गए। लुधियाना, रोपड़ और जालंधर के क्षेत्र को राय जसरथ ने अपने अधिकार में ले लिया।
मजबूर होकर जीरक खान ने जालंधर दुर्ग भी सौंप दिया। मुस्लिम कपट की आदत से लाचार अपनी नाक बचाने के लिए जरीक खान ने Jasrath राय के सहायक तूषण राय के एक पुत्र को उड़ाकर दिल्ली ले जाने की योजना बनाई। जालंधर के किले से तीन मील दूर बैनी नदी के किनारे Jasrath का पड़ाव था। उन्हें इस योजना की भनक मिल गई। उन्होंने स्वयं जीरक खान को पकड़ा, कैद किया और लुधियाना पहुंच गए। दिल्ली का सुल्तान मुबारक शाह को अब वीर हिंदू नेता Jasrath Khokhar से खतरा पैदा हो गया। Jasrath एक वीर हिंदू राजा तथा Punjab और सिंध का शेर था। प्रत्येक हिंदू के लिए वे प्रातः स्मरणीय है। मुस्लिम लुटेरा मालिक सुल्तान शाह लोदी Jasrath की विजयी तलवार के भय से लुधियाना दुर्ग में थर थर कांप रहा था। उसने गिड़गिड़ाकर दिल्ली के सुल्तान मुबारक शाह से सहायता की प्रार्थना की। Jasrath की इस शक्ति उत्थान को मुबारक अपनी गद्दी के लिए खतरनाक समझ रहा था। 1421 को उसने दिल्ली से Punjab के लिए प्रस्थान कर दिया। मूसलाधार वर्षा के बीच दोनों की सेनाएं नदी के आर पार लुधियाने के समीप खड़ी थी। उस स्थान की सारी नौकाएं Jasrath के अधिकार में थी। काफी प्रयास के बावजूद लुटेरी मुस्लिम सेना को एक नाव भी नहीं मिली। जम्मू के हिंदू शासक राय भीम मुस्लिम क्रूरता और बर्बरता से घबराकर मुस्लिम सेना का गाइड बन गया। Jasrath का गढ़ टेखर जीता नहीं जा सका। आसपास के ग्रामीण क्षेत्रों को लूटकर मुस्लिम सेना Lahore लौट गई। यहानी बिन अहमद सरहिंदी लिखता है, 1421 ईस्वी के दिसंबर में सुल्तान ने बर्बर Lahore शहर में प्रवेश किया। इसमें उन लोगों के अलावा कोई जिंदा नहीं था। सुल्तान किले और दरवाजे की मरम्मत कराते हुए एक महीने तक यहाँ ठहरे। Lahore का प्राचीन हिंदू नाम लवपुर है। सुल्तान मुबारक के पीछे ही पीछे Jasrath भी था। उसने Lahore के किले को घेर लिया। Lahore के किले के घिरे मुसलमानों पर 35 दिन तक आक्रमण कर Jasrath उसकी सेना का सफाया कर रहे थे। मुस्लिम भक्ति दिखलाता हुआ उसकी पीठ पर मुसलमानों का पिट्ठू बना भीम कलानौर में Jasrath की सेना पर हमला कर रहा था। दोनों के बीच Jasrath अडिग अजय खड़ा था। भीम पराजित हुआ। सुल्तान चुपके से दिल्ली सरक गया। संभवतः इसी समय Jasrath ने जम्मू पर अधिकार कर लिया। भीम की हिंदू सेना अपनी हिंदू द्रोही राजा की मृत्यु से मुक्ति की सांस ली। उन्होंने वीर हिंदू Jasrath को अपना राजा स्वीकार कर लिया। अपराजित योद्धा Jasrath Khokhar. उस काले काल में जब मुस्लिम सेनाओं के जत्थे हिंदुत्व को निगलने की तैयारी कर रहे थे, हिंदू शौर्य भरपूर Jasrath सूर्य की भांति चमका था। उसकी कूटनीति एवं रण चतुरी ने हिंदुत्व की विजय का महान मार्ग दिखाया है। कृतज्ञ वंशजों को उसकी याद हमेशा ताजी रखनी चाहिए। 30 अप्रैल 1428 ईस्वी को जब मुबारक शाह दिल्ली लौटकर मौज मस्ती और रंगरेलियों में डूबा हुआ था, उस समय खबर मिली कि वीर Jasrath Lahore, कलानौर, जालंधर और कांगड़ा के साथ सारे पंजाब को अपने अधिकार में ले लिया है। बयाना ने फिर बगावत कर दी थी। इससे खिन्न और उद्विग्न होकर सुल्तान फिर ग्वालियर लूटने निकल पड़ा। 1431 से 32 ईस्वी में अदम्य अविजित अपराजित हीरो Jasrath ने दिल्ली गद्दी पर बैठे विदेशी सुल्तान के विरुद्ध दूसरा अभियान छेड़ दिया। जालंधर ले लिया गया। इसका विरोध करने के लिए मलिक सिकंदर आया और वो भी कैद हो गया। Jasrath Khokhar के साथ एक और किस्सा है धर्मांतरित हिंदू शेख अली का। जब सुल्तान इस सारी ललकारों के बीच दिल्ली में आराम कर रहा था, शेख अली जो एक जबरन धर्मांतरित हिंदू था, ने मुल्तान की सेना पर हमला कर दिया। शेख अली के हृदय में हिंदू देशभक्ति की आग जल रही थी। तीव्र प्रहार से इस वीर व्यक्ति ने तुसब दुर्ग को अपने अधिकार में कर लिया। गालियों का बौछार करते हुए बड़े दुखी दिल से इतिहासकार यहाँ अहमद सरहिंदी ने लिखा है कि सारे मुसलमान नापाक जालिम काफिर यानी हिंदुओं के कैदी हो गए हैं। बयाना और ग्वालियर में बागी ही थे। दूसरी बगावत का विस्फोट पंजाब के सामना में हुआ। विकट Jasrath सुल्तान की सेना पर टूट पड़ा और उसे तितर पितर कर दिया। बौखलाकर सुल्तान लूट के लिए मेवात की ओर मुड़ गया। दिल्ली की मुस्लिम सत्ता के अधीन एक के बाद एक दूसरे केंद्र को छीनता धर्मांतरित हिंदू शेख अली पंजाब होकर आगे बढ़ता गया। तारीख मुबारक शाही से स्पष्ट हो जाता है कि वह अपने लूटे हिंदू धन और खूनी सुल्तानी तलवार के नीचे भय से कांपते अपने देशवासियों का बदला लेने के लिए निकला था। मुस्लिम सैनिकों के लाहौरी कमांडर मलिक यूसुफ और मलिक इस्माइल हिंदू तलवार से भयभीत होकर रातों रात Lahore किले से भाग निकले। उनका पीछा करने के लिए शेख अली ने एक सेना भेज दी। पीछा करने वालों ने अनेक लोगों को मार गिराया। दूसरे दिन शेख अली ने नगर के सारे मुसलमानों को कैद कर लिया। मुस्लिम इतिहासकार यहाँ तारीख मुबारक शाही में लिखता है, इस्लाम की गद्दी को नष्ट करने और मुसलमानों को कैद करने के अतिरिक्त शेख अली को और कोई काम ही नहीं था। इतिहासकार पुरुषोत्तम नागेश ओक लिखते हैं, मध्यकालीन इस्लामी जीवन और करतूतों का स्वाद चखने के बाद शेख अली ने मुसलमानों की नकल की और उन लोगों को उनके कारनामों का स्वाद चखाने लगा। Jasrath और अली शेख ने यह साबित कर दिया कि हिंदुस्तान के लिए Lahore सैकड़ों बार जीता जा सकता है। 19 जनवरी 1434 ईस्वी को जब सुल्तान मुबारक शाह नमाज की तैयारी कर रहा था कि मीर सदर ने पहरे पर से अमीरों को हटा दिया। विदाई लेने के बहाने कुछ हिंदू घोड़े पर चढ़कर आए। सुधारून कंगू अपने दल के साथ बाहर ही ठहर गया। सुल्तान की सहायता के लिए कोई भीतर ना जा सका।
सिंधुपाल तेजी से भीतर गया और उसने राजा के सर पर ऐसा वार किया कि उसके जीवन का अंत हो गया। मुबारक शाह के मौत के बाद शैतान खिज्र खां का पोता मोहम्मद शाह सुल्तान बन गया। वह सिंधुपाल के पीछे था। सिंधुपाल बयाना, अमरोहा, नारनौल और दोआब के कुछ क्षेत्रों को वापस हिंदू अधिकार में लेने के लिए प्रयत्नशील था। इसी क्रम में चारों ओर से मुस्लिम सेना से घिरे जाने के कारण सिंधुपाल ने अपनी स्त्रियों और बच्चों को घर में बंद कर के आग लगा दी और वीर हिंदू परंपरा के अनुसार लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुआ। गंगू और अन्य क्षेत्रों को पकड़कर महल में उस जगह लाया गया जहां मुबारक शाह ने दम तोड़ा और उनकी हत्या कर दी गई। कहानी में आगे चलते चलते अब हम नजर डालते हैं बहलोल लोदी और Jasrath Khokhar के एक किस्से पर। इस समय तक दिल्ली का भावी सुल्तान बहलोल लोदी का सितारा बुलंद हो चुका था। सुल्तान ने उससे खुश होकर Lahore और दीपालपुर की जागीर लूटने के लिए बहलोल लोदी को दी, जो उस समय Jasrath के राज्य का हिस्सा था। चौंकिए मत, दिल्ली के मुस्लिम सुल्तान जागीरों का बंटवारा इसी प्रकार करते थे, जो मुगल काल में भी कायम रहा। बहलोल लोदी Jasrath की शक्ति को जानता था, इसलिए उसने Jasrath से एक समझौता कर उस वीर योद्धा की सहायता लेने का विचार किया। Jasrath की सहायता पा जाने का आश्वासन मिलने पर बहलोल लोदी ने आसपास के क्षेत्रों को अपने काबू में कर सुल्तान से टक्कर ली। 1445 ईस्वी में मोहम्मद शाह मर गया। बहलोल लोदी ने मृत सुल्तान के पुत्र अलाउद्दीन को सुल्तान घोषित कर खुद को संरक्षण बना लिया और एक दिन उसकी हत्या कर खुद दिल्ली का सुल्तान बन गया। तो ये थे कुछ किस्से Jasrath Khokhar जो मुस्लिम आक्रमणकारियों का काल बना उनके बारे में। आज की कहानी आपको कैसी लगी है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं ऐसे interesting story के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।